तो आज का टारगेट हमारा इक्विलिब्रियम, इसमें केमिकल एंड आयनिक दोनों टाइप का रहेगा। और Chemistreewale Sir को आप सब्सक्राइब कर लें, वीडियो अच्छा लगे तो शेयर भी करें और लाइक भी करें, ठीक है जी। तो सबसे पहली बात कि इक्विलिब्रियम है क्या, सबसे पहली बात इक्विलिब्रियम है क्या। तो जो इक्विलिब्रियम है ना बच्चे, ये ना एक्चुअल में एक स्टेट है। इक्विलिब्रियम एक स्टेट है, इक्विलिब्रियम इज अ स्टेट। साथ में ध्यान रखना मैं NCERT भी कवर करने जा रहा हूं, जिसमें होएगा क्या कि मेजरेबल चेंज जो ऑब्जर्व हो सकते हैं वो नहीं होते हैं। No measurable change are occur, no measurable change. For example जैसे कि कॉन्सेंट्रेशन है, उसमें कोई भी मेजरेबल और ऑब्जर्वेबल चेंज नहीं होएगा, कॉन्सेंट्रेशन फिक्स हो जाएगी। कलर में कोई भी ऑब्जर्वेबल चेंज नहीं होएगा, डेंसिटी में कोई भी ऑब्जर्वेबल चेंज नहीं होएगा, ना कॉन्सेंट्रेशन, कलर, डेंसिटी, ऐसी ढेरों बातें हो सकती हैं जो मेजरेबल है, जिनका हम मेजरमेंट कर सकते हैं, उसके अंदर कोई भी चेंज ऑब्जर्व नहीं होता है, कोई भी चेंज ऑब्जर्व नहीं होता है। मान लो रिएक्शन इक्विलिब्रियम में आ गई है, तो जब इक्विलिब्रियम में रिएक्शन आ गई ना, तो इसका मतलब है अब कोई भी उसके अंदर ऑब्जर्वेबल चेंज ना तो उसकी डेंसिटी बदलेगी, ना उसके अंदर जो कलर इक्विलिब्रियम पे आ गया है, अगर आप उसको डिस्टर्ब करते हो ना तब चेंज आएगा। कॉन्सेंट्रेशन में कोई चेंज वहां नहीं आता है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, rate of the forward reaction becomes equal to the rate of backward. Forward reaction backward reaction के बराबर हो जाएगी, आगे जाने का रेट पीछे जाने के रेट के बराबर हो जाएगा, उसको बोलते हैं हम लोग इक्विलिब्रियम, इक्विलिब्रिया। आगे जाने का रेट पीछे जाने के रेट के बराबर हो गया और ऑब्जर्वेबल चेंज नहीं होएंगे, चाहे वो कॉन्सेंट्रेशन हो, चाहे वो कलर हो, चाहे वो डेंसिटी हो, और भी ढेरों चीजें मैं आपको इक्विलिब्रियम के साथ चलते चलते बताऊंगा कि उनके अंदर कोई भी चेंज ऑब्जर्व नहीं होता, उसको बोलते हैं आप लोग, उसको बोलते हैं आप लोग इक्विलिब्रियम, उसको बोलते हैं आप लोग इक्विलिब्रियम। बच्चे एक बात और इसमें जान लेने की होगी कि मोलिकुलर लेवल पे एक बात आपको और समझनी होगी, मोलिकुलर लेवल पे अभी भी एक्टिविटीज कंटिन्यू है, मोलिकुलर लेवल पे अभी भी एक्टिविटीज कंटिन्यू है, ठीक है ना।
रिएक्शन अभी भी फॉरवर्ड जा रही है, रिएक्शन अभी भी बैकवर्ड डायरेक्शन में आ रही है। इसका मतलब मोलिकुलर लेवल पे रिएक्शंस में अभी भी एक्टिविटी है, रिएक्शन फॉरवर्ड भी जा रही है, रिएक्शन बैकवर्ड भी जा रही है। रेट ऑफ फॉरवर्ड मैंने जैसा आपको बताया, आगे जाने का रेट पीछे जाने के रेट के बराबर हो जाएगा। Rate of forward equals to the rate of backward, rate of forward equals to the rate of backward, आगे जाने का रेट पीछे जाने के रेट के बराबर हो जाएगा। तो कुल मिलाकर जो इक्विलिब्रियम है उसमें कोई मेजरेबल ऑब्जर्वेबल चेंज नहीं आता, वो कॉन्सेंट्रेशन, कलर, डेंसिटी कुछ भी हो सकता है, रेट ऑफ फॉरवर्ड बैकवर्ड के बराबर होएगा। और अभी भी इक्विलिब्रियम कंडीशन आने पर भी क्या हो रहा है, ये अभी भी मूवमेंट है, मोलिकुलर लेवल पे एक्टिविटीज कंटिन्यू है। इसको आगे जाकर मैं जब आपको कैरेक्टरिस्टिक्स बताऊंगा ना बच्चे, तब बताऊंगा ये डायनामिक इन नेचर है, ये डायनामिक इन नेचर है, ये डायनामिक इन नेचर है, ठीक है जी। तो एक बार जल्दी से इसको रीड कर लें और इसका एक समरी बनाकर, समरी है वैसे तो कॉपी में लिख लें, ढेरों क्वेश्चन इससे सोल्व होंगे। साथ साथ में मैं NCERT कवर करूंगा जैसा मैंने आपको बताया है, ठीक है जी। तो आगे बढ़ते हैं जी। अब हमारे पास क्या है, अब हमने पता है क्या करना है, रिएक्शंस को क्लासिफिकेशन करना है on the basis of direction. Classification of reactions on the behalf of, या विद रिस्पेक्ट टू लिख लें आप, with respect to direction. Classification of reactions with respect to direction, direction के बिहाफ पे रिएक्शंस को क्लासिफाई करना है, ओके। तो दो पार्ट हैं इसके, एक आपके पास है रिवर्सिबल और दूसरा आपके पास है इरिवर्सिबल, ठीक है। जो रिवर्सिबल होएगा ना बच्चे, उसका मतलब है रिएक्शन दो डायरेक्शन में मूव कर रही है, फॉरवर्ड बैकवर्ड बैकवर्ड फॉरवर्ड। और इरिवर्सिबल का मतलब है रिएक्शन सिंगल डायरेक्शन, यूनिडायरेक्शनल है, रिएक्शन is unidirectional, एक ही डायरेक्शन में चल रही है, जबकि रिवर्सिबल दोनों डायरेक्शन में चलेगी। और एक बात और मैं बता दूं, हमारे पास रिवर्सिबल कंडीशन मैक्सिमम हमें क्रिएट करनी पड़ती है, या फिर यूं समझे किसी भी रिएक्शन के अंदर अगर रिवर्सिबिलिटी आ गई तो वो उस रिएक्शन का ड्रॉबैक होता है कि रिएक्शन रिवर्सिबल है, आप प्रोडक्ट की तरफ नहीं जा पा रहे हो। लेकिन हमारा ये चैप्टर बेस्ड ही किस पर है, रिवर्सिबिलिटी पर। तो classification of reaction on the behalf of direction, तो रिवर्सिबल हुआ, इरिवर्सिबल हुआ। रिवर्सिबल जो दोनों डायरेक्शन में चले, पूरा चैप्टर हमारा इसी पे बेस्ड है। एच टू आई टू ये कुछ ऐसी रिएक्शंस हैं जो इस चैप्टर में हमारे काम आनी है। PCl5 का डिकम्पोजिशन करवा दिया गया PCl3 chlorine के अंदर, या फिर एसिटिक एसिड पर हमने इथेनॉल का, इसको लिक्विड इक्विलिब्रिया बोलते हैं, रिएक्शन करवाकर आपने एस्टर बना दिया है, आपने एस्टर बना दिया C H three C O O C two H five, और यहाँ आपके पास वाटर बन गया। तो ये रिएक्शंस रिवर्सिबल है इन नेचर। और देखिए जितनी भी प्रेसिपिटेशन की रिएक्शंस हैं, ऑल रिएक्शंस ऑफ प्रेसिपिटेशन, जैसे कि आप नौवीं दसवीं में पढ़कर आए हो ना कि अगर आप NaCl में AgNO3 डाल दो तो होएगा क्या, AgCl का प्रेसिपिटेट। अब हुआ क्या, ये तो रिएक्शन में से बाहर हो गया, ये तो रिएक्शंस में से बाहर हो गया, तो रिएक्शन में प्रेसिपिटेशन ऑफ AgCl आते रिएक्शन फॉरवर्ड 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 ही जाएगी। या फिर अगर आपके पास कोई रिएक्शन कैसी है जिसके अंदर न्यूट्रलाइजेशन हो रहा है, जिसके अंदर न्यूट्रलाइजेशन हो रहा है, तो उस टाइप की रिएक्शन भी क्या होएँगी, फाइनली इरिवर्सिबल। जैसे कि मैंने NaOH का रिएक्शन करवाया HCl के साथ, ये यूनिडायरेक्शनल है, एक ही डायरेक्शन में चलता है, NaCl बना और पानी बन गया, और ये रिएक्शन अब बैकवर्ड जाने वाली नहीं है। न्यूट्रलाइजेशन की रिएक्शंस हो गई, प्रेसिपिटेशन की रिएक्शंस हो गई हैं, ये सारी की सारी रिएक्शन इरिवर्सिबल है। एक बात और बता दूं, ये रिएक्शन फास्ट भी है, ये रिएक्शन इरिवर्सिबल भी है और ये रिएक्शन फास्ट भी है। मेनली जो प्रेसिपिटेशन की रिएक्शंस हैं, अगर सिंपल टैग लगाओगे तो जो प्रेसिपिटेशन की रिएक्शंस है वो तो 100% इरिवर्सिबल है, फॉरवर्ड जा रही हैं। थर्मोडायनेमिक्स में पहुँचने पर ऐसी बातें हम आपसे और भी करेंगे। तो इरिवर्सिबल, यूनिडायरेक्शनल, प्रेसिपिटेशन की रिएक्शन जिसके अंदर प्रोडक्ट बना और वो रिएक्शन से बाहर हो गया, तो ऐसी रिएक्शंस, हाँ ऐसी रिएक्शन हो जिसके अंदर कोई प्रोडक्ट साइड में गैस बन रही हो और एस्केप कर जाए, मान लो गैस एज प्रोडक्ट बनी, ठीक है, और वो रिएक्शन में से एस्केप कर गई, और अगर वो रिएक्शन में से एस्केप कर गई तो रिएक्शन कहाँ जाएगी, only in forward forward forward. कुल मिलाकर यूँ समझो कि अगर मार्केट में कोई प्रोडक्ट आया और वो प्रोडक्ट जनता ने खरीद लिया, वो प्रोडक्ट जनता ने कंज्यूम कर लिया, तो होएगा क्या, कंपनी को और प्रोडक्ट बनाना पड़ेगा, फॉरवर्ड फॉरवर्ड रिएक्शन चलती जाएगी। इसको बोलते हैं रिएक्शन के अंदर इरिवर्सिबिलिटी है, एक ही डायरेक्शन में जा रहा है। मान लो प्रोडक्ट नहीं बिकता हो मार्केट में, सेल ना हो उसकी, तो फिर जो आपके पास दुकानदार है, शॉपकीपर है, उसको वापस कंपनी को भेज देगा कि भाई तुम्हारा नया प्रोडक्ट था, बिका नहीं, वापस ले लो, तो रिएक्शन रिवर्सिबल हो गई, पीछे की तरफ चली गई है। तो इनको बोलते हैं इरिवर्सिबल, रिवर्सिबल, इरिवर्सिबल। ये जो न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शंस है ये फास्ट कैटेगरी में आ सकती है, लेकिन फुली इरिवर्सिबल कैटेगरी में इसको हम कई बार नहीं डालते हैं। लेकिन प्रेसिपिटेशन की रिएक्शन या गैस एज प्रोडक्ट बन के एस्केप कर जाए, उसको हम लोग बोलते हैं those reactions are fully irreversible, यानी फॉरवर्ड चलने वाली रिएक्शंस, फॉरवर्ड चलने वाली रिएक्शंस, ठीक है जी।
अब देखो एक बात तो आपको समझ में आ गई है कि इक्विलिब्रियम का एग्जैक्ट मतलब क्या निकला। रिवर्सिबल रिएक्शन, ठीक है, रिवर्सिबल रिएक्शन मतलब बाइडायरेक्शनल प्रोसेस, ठीक है, रिवर्सिबल जिसके अंदर in which reversible reactions in which जो मेजरेबल प्रॉपर्टीज हैं, reversible reactions in which measurable properties have no change during the reaction, during the reaction. अब वो मेजरेबल चेंज मैंने आपको पहले भी बताया था, कलर का भी हो सकता है, कॉन्सेंट्रेशन का भी हो सकता है, डेंसिटी का भी हो सकता है, ढेरों टाइप के चेंज हो सकते हैं, टेम्परेचर प्रेशर का भी हो सकता है। तो ऐसा नहीं कि सब कुछ कांस्टेंट हो जाएगा। According to reaction may be colour, may be concentration, may be density, may be temperature, may be pressure, मतलब जिसको ना आप मेजर कर सकते हो, जिनका कि आप ऑब्जर्वेशन कर सकते हो, जिसका कि मेजरमेंट कर सकते हो, क्लियर ना। और विद टाइम इनके अंदर कोई भी चेंज ऑब्जर्व नहीं होता, विद टाइम इनके बीच कोई भी चेंज ऑब्जर्व नहीं होता, no change with passage of time, no change with the passage of time. Time निकलने के साथ साथ इनमें कोई भी चेंज नहीं है, उनको आप लोग बोलते हैं equilibrium reversible reactions. For example हमारे पास पहले आ भी गया है और फिर हम सीख लेते हैं, और ऐसे ढेरों एग्जाम्पल आपको मिलते भी रहेंगे। जैसे कि आपके पास एन टू ओ फोर है, साइन ऑफ इक्विलिब्रियम है, यहाँ एन टू है, और ये आपको पता है लिक्विड है और ये आपको पता है गैस है, ठीक है ना। और आपको पता है ये रेडिश, अभी आपने, अ, चैप्टर ढेरों पढ़े हैं जिसमें आपने पढ़ा ये रेडिश ब्राउन गैस है। और जब इक्विलिब्रियम आ जाए, इक्विलिब्रियम पर होएगा क्या, आपको पेल ब्राउन कलर दिखता है, आपको इक्विलिब्रियम पर पेल ब्राउन कलर दिखता है। जब इक्विलिब्रियम आ जाए, जैसे यूं समझो ना कि आपने, अ, एन टू ओ फोर लिया और वो धीरे-धीरे एन ओ टू में टेम्परेचर बढ़ाने के साथ में कन्वर्ट हुआ, हम्म, तो जब भी पेल ब्राउन कलर आ जाए तो ये इंडिकेशन है कि अब रिएक्शन रुक चुकी है। रुकना मतलब समझो गलत डायरेक्शन में जाना, रिएक्शन में इक्विलिब्रियम आ चुका है, रिएक्शन के अंदर कलर में कोई चेंज नहीं आ रहा, कॉन्सेंट्रेशन में कोई चेंज नहीं आ रहा, डेंसिटी भी हो सकता है, हो सकता है चेंज हो गई हो, टेम्परेचर प्रेशर ही सब में से कोई तीन चार पांच प्रॉपर्टी अकॉर्डिंग टू रिएक्शन क्या हो गई है, कांस्टेंट हो गई है। पेल ब्राउन कलर आना मतलब इक्विलिब्रियम अचीव हो गया, but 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 it is dynamic in nature. मैं डायनामिक का मतलब आपको बताऊंगा जब कैरेक्टरिस्टिक की तरफ चलूंगा। तो अब मैंने क्या किया, इक्विलिब्रियम को फिलहाल CHEMICAL EQUILIBRIUM है, तो इक्विलिब्रियम को मैंने दो पार्ट्स में क्लासिफाई कर दिया। पहला मेरे पास PHYSICAL EQUILIBRIUM है, दूसरा मेरे पास CHEMICAL EQUILIBRIUM है। पहला PHYSICAL EQUILIBRIUM है, दूसरा मेरे पास CHEMICAL EQUILIBRIUM है। और PHYSICAL EQUILIBRIUM के मेरे पास फर्दर, अगर मैं PHYSICAL EQUILIBRIUM को फर्दर क्लासिफाई कर दूँ तो मेरे पास फर्दर इसके फाइव टाइप्स हैं। फर्दर मेरे पास इसके फाइव टाइप्स हैं। क्लियर ना? तो वो टाइप कौन कौन से हैं जी? पहला solid and liquid equilibria, liquid and gas equilibria, then solid gas equilibria, then fourth number solid in liquid, sugar को पानी में डाल दें, solid in liquid equilibria, gas in liquid equilibria. देखो वो सॉलिड एंड लिक्विड है, आइस विद वाटर, ये आइस इन वाटर, दोनों का फर्क है। Solid in liquid, sugar in water, salt in water, CO2 in water, CO2 in any solvent, तो उनको बोलते हैं पाँच टाइप के इक्विलिब्रियम। इसके बारे में पढ़ेंगे चैप्टर की एंडिंग, जो एक ली चैटलियर प्रिंसिपल आएगा उसकी एप्लीकेबिलिटी इन पाँचों पर हमने पढ़नी है। वहाँ जाकर हम लोग क्या पढ़ते हैं, PHYSICAL EQUILIBRIA के बारे में डिस्कशन करते हैं। अभी हम थोड़ा सा आगे बढ़ रहे हैं CHEMICAL EQUILIBRIUM की तरफ। अब थोड़ा सा NCERT पे नजर मार लें, यूनिट सेवन। और मैं आपसे बार-बार कहूँगा कि NCERT को बिना देखे आप गलती से भी ना निकलें, क्योंकि ट्रेंड आपके सामने NCERT का ही आ रहा है, NCERT से ही क्वेश्चन डायरेक्टली बन रहे हैं। तो चलिए चलते हैं जी, सब कुछ समझते हुए सुनते हुए चलते जाते हैं। Chemical equilibria are important in numerous biological and environmental processes. ठीक होगी बात। For example, equilibria involves O2 molecules and the protein hemoglobin play a crucial role in the transport and delivery of oxygen from our lungs to our muscles. अब यहाँ हीमोग्लोबिन लिख लें, यहाँ ऑक्सीजन लिख लें, साइन ऑफ इक्विलिब्रियम लगाकर एच बी ओ टू लिख लें, ठीक होगी बात। तो equilibria involving O2 molecule and protein hemoglobin play a crucial role in the transport and delivery of O2 from our lungs to our muscles. Similarly, equilibria involving carbon monoxide molecules and hemoglobin account for the toxicity. ये आपने पी ब्लॉक एलिमेंट के ग्रुप नंबर 14 में पढ़ा हुआ है। हीमोग्लोबिन का कार्बन मोनोऑक्साइड से रिएक्शन हुआ और ये एच बी सी ओ बन गया, ये एच बी सी ओ बन गया। और ये जो एच बी सी ओ बना, ये जो एच बी सी ओ बना, ये कहीं ना कहीं ऑक्सीजन के कंपैरिजन में कई गुना ज्यादा स्टेबल है, बट रिएक्शन में थोड़ी बहुत भी रिवर्सिबिलिटी तो बैक साइड जा सकता है। तो हम इस बात को समझ लें, व्हेन अ लिक्विड एवोपरेट्स, जब एक लिक्विड एवोपरेट करता है इन अ क्लोज कंटेनर, लो जी लो जी लो जी लो जी लो जी, यहां एक लिक्विड लिख लिया गया है, एवोपरेशन हो रहा है, इसकी वेपर्स बन रही हैं, टेम्परेचर कोई भी रूम टेम्परेचर है इसके आगे पीछे सेट कर लें आप, ठीक है ना। Molecules with relatively higher kinetic energy escape the liquid surface. अब यहां जिनको लगेगा घर छोड़कर जाना है वो घर छोड़कर जाएंगे क्योंकि उनकी रिलेटिवली सरफेस पर है, तो इनकी काइनेटिक एनर्जी ग्रेटर सरफेस वालों की greater than in the bulk है, बल्क के कंपैरिजन में इनकी काइनेटिक एनर्जी ज्यादा ही है। Escape the liquid surface into the vapor phase and the number of liquid molecules from the vapor phase strikes the liquid. अब उल्टा होएगा, ये आपस में टकरा टकरा कर इनमें टक्करें होंगी और ये वापस लिक्विड बनेंगे। तो एक तरफ तो क्या चल रहा है एवोपरेशन, एक तरफ तो क्या चल रहा है एवोपरेशन, और दूसरी तरफ क्या चल रहा है बच्चे कंडेंसेशन। इन दोनों के बीच एक इक्विलिब्रिया, इन दोनों के बीच में इक्विलिब्रिया, लेकिन एक शर्त रखी उसने, कंटेनर शुड बी क्लोज्ड। अगर ये कंटेनर ओपन हुआ तो सरफेस से जो एवोपरेशन हुआ वो तो एनवायरनमेंट में, एटमॉस्फेयर में चला जाना है। हम्म, तो relatively higher kinetic energy escape the liquid surface into the vapour phase and number of liquid molecules from the vapour phase strike the liquid surface and are retained in the liquid phase. It gives rise to a constant vapor pressure because of equilibria, because of an equilibrium in which the number of molecules leaving the liquid equals the number of returning to liquid from the vapor. We say that the system has reached in equilibrium state. However, this is not static. ये, ये रुका नहीं है, just feel like कि stopped है, रुका है. But there is a lot of activity at the boundary between the liquid vapor striking, escaping, striking, escaping. तो लिक्विड वेपर में, वेपर लिक्विड में, वेपर लिक्विड में, लिक्विड वेपर में चलता रहता है। Thus a equilibrium, the Rate of evaporation is equal to the rate of condensation. It may be represented by H2O liquid, H2O vapor, the double half arrows, ये वाले, ये वाले इक्विलिब्रियम को रिप्रेजेंट करते हैं, indicate that the processes in both the directions are going on simultaneously. The mixture of reactant and products in the equilibrium state is called the equilibrium mixture. तो पानी का लिक्विड, पानी का वेपर, इन दोनों को कलेक्टिवली क्लोज कंटेनर के अंदर, इन क्लोज कंटेनर हम इक्विलिब्रियम मिक्सचर बोलते हैं। ठीक है जी, आगे चलते हैं जी। इक्विलिब्रियम कैन बी स्टैब्लिश्ड, हम इक्विलिब्रियम को दोनों physical processes and chemical reactions दोनों के अंदर स्टैब्लिश कर सकते हैं। The reaction may be fast और slow depending on the experimental conditions and the nature of reactant. When the reactant in a closed vessel at a particular temperature react to give product, जैसे H2, I2 react करके HI दे रहे हैं। Okay, the concentration of reactant keeps on decreasing, but simultaneously while those of products keep on increasing. हुआ क्या, रिएक्टेंट घटते चले गए, साथ साथ में प्रोडक्ट्स बढ़ते चले गए, बट एक कंडीशन ऐसी आई आफ्टर सम टाइम जिसको आप हाईलाइट कर सकते हैं, for some time after which there is no change in concentration of either of the reactant और प्रोडक्ट। दोनों रिएक्टेंट प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन में कोई चेंज नहीं हो रहा है। This stage of system is called the dynamic equilibrium and the rates of forward and backward reaction, reverse और फॉरवर्ड, रिवर्स और फॉरवर्ड, दोनों के रेट्स बराबर हो गए हैं, become equal. It is due to the dynamic equilibrium stage that there is a no change in concentration of various species in the reaction mixture based on the extent to which the reaction proceeds to reach the state of chemical equilibrium. These may be classified in three groups. Chemical equilibrium को तीन कैटेगरी में हमने बांट दिया है। Reactions that proceeds nearly to completion and only negligible concentration of reactant are left. यहाँ मैक्सिमम रिएक्शन, मैक्सिमम रिएक्शन प्रोडक्ट की तरफ खिसक चुकी है और बड़ी लिटिल अमाउंट में रिएक्शन का जो रिएक्टेंट पार्ट है वो वापस बन रहा है।
तो मैक्सिमम कंप्लीशन की तरफ है। एरो देख का, एरो का साइन देख लिया आप। In some cases it may be, it may not, it may not be even possible to detect these experimentally. हम इसको कई बार तो ना ऑब्जर्व भी नहीं कर पाते हैं कि रिएक्टेंट बचा हुआ है। मेनली, मेनली, मेनली कौन चल रहे हैं? प्रोडक्ट्स। चलो जी, the reaction in which only small amount of products are formed, उल्टा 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 उल्टा। तो सेकंड कैटेगरी, यहां आप रिएक्टेंट्स लिख रहे हैं, यहां साइन ऑफ इक्विलिब्रियम लिख रहे हैं, लेकिन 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 जो फॉरवर्ड रिएक्शन है वो आपके पास कम है और प्रोडक्ट्स की अमाउंट भी वहां कम चल रही है। Are formed and most of the reactants remain unchanged at the equilibrium stage. वापस सुन लें, the reaction in which only small amounts of product are formed and most of the reactants, most of the reactant unreactant हैं, वैसे के वैसे पड़े हुए हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। Third, the reactions in which the concentrations of the reactant and products are comparable. ये है काम की बात जो मैक्सिमम इक्विलिब्रियम में हमें नजर आएगी, जहां रिएक्टेंट्स और प्रोडक्ट्स अप्रोक्सीमेट सेम रेट से एक दूसरे में कन्वर्ट हो रहे हैं, कंपेरेबल, कंपेरेबल कॉन्सेंट्रेशन से। When the system is in equilibrium. एक में रिएक्टेंट बड़े ज्यादा, रिएक्शन आगे खिसकी नहीं, एक में प्रोडक्ट बड़े ज्यादा और इक्विलिब्रियम स्टैब्लिश हो गया, एक में रिएक्टेंट प्रोडक्ट बराबर, जहां इक्विलिब्रियम आगे पीछे कंपेरेबल कॉन्सेंट्रेशन के साथ मूव कर रहा है। The extent of reaction in equilibrium varies with experimental condition such as concentration of reactant, temperature, etc. Optimization of operational conditions is very important in industry and laboratory so that equilibrium is favorable in the direction of the desired product. मान लीजिए नाइट्रोजन को हाइड्रोजन से रिएक्शन करवा के आपने अमोनिया बनाना है और आपको पता है कि नाइट्रोजन का bond break very very difficult है। वर्डिंग सुनना, extent of a reaction in equilibrium varies with the experimental condition. Extent आगे कितनी जाएगी, पीछे कितनी जाएगी, extent of the reaction, extent of the reaction in equilibrium vary करती है with experimental condition such as concentration of reactant, temperature etcetera. Optimization of the operational condition is very important in industry and laboratory so that equilibrium is favorable in the direction of desired product. Some important aspects of equilibrium involving physical and chemical processes are dealt in this unit along with the equilibrium involving ions. उसका नाम हमने आयनिक इक्विलिब्रियम रखा हुआ है और जब कभी भी फिजिकल स्टेट इन्वॉल्व होएगी उसका हमने नाम PHYSICAL EQUILIBRIUM रखा हुआ है। ठीक है जी, जैसा कि मैंने आपको पीछे भी बताया था, देखो जी, यहाँ मेरे पास फिजिकल इक्विलिब्रियम के पाँच टाइप हैं, solid with liquid, liquid and gas, solid and gas, solid in liquid, gas in liquid. और मेरा ओपिनियन कई बार बोलता है कि हमें इन पाँचों को NCERT से रीड कर लेना चाहिए, फिर कोई अलग एस्पेक्ट अगर हमारे दिमाग में है तो इसमें डालना जरूरी होता है। तो चलिए हम NCERT से फिजिकल इक्विलिब्रियम के बारे में जान लेते हैं, एंड देन आफ्टर हम बात करेंगे, देन आफ्टर हम बात करेंगे किसके बारे में, हम तब डिस्कशन करेंगे अबाउट the कि इस इक्विलिब्रियम कंडीशन के कैरेक्टरिस्टिक्स क्या हैं। थोड़ा सा इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर लेते हैं। Equilibrium in the physical processes. लो जी शुरू करते हैं काम अपना। Equilibrium in physical processes, the characteristics of system at equilibrium are better understood if we examine some physical processes. The most familiar examples are phase transformation. जे ने इन वर्ड्स पे क्वेश्चन बना रखे हैं। Phase transformation processes, solid to liquid to gas. यहां से हम तीन इक्विलिब्रियम निकाल रहे हैं, पहला, दूसरा और सॉलिड टू गैस तीसरा, solid liquid, liquid gas, solid gas. तीन इक्विलिब्रियम आपके पास है फेज ट्रांसफॉर्मेशन प्रोसेसेस। चलिए सॉलिड लिक्विड इक्विलिब्रिया, सबसे पहले हम सॉलिड लिक्विड इक्विलिब्रिया की बात करते हैं। Ice and water kept, ice and water kept in a perfectly insulated, ये परफेक्टली इंसुलेटेड का मतलब पता है क्या होता है, जिसमें से हीट और मास दोनों एक्सचेंज अपने सराउंडिंग्स के साथ न हो पाए, no exchange of heat between its contents and the surrounding. तो कितनी बढ़िया बात लिखी है, परफेक्टली इंसुलेटेड थर्मस फ्लास्क का मतलब हुआ no exchange of heat between its contents and surroundings at 273 kelvin and 0 degree मतलब the atmospheric pressure are in equilibrium state and the system shows interesting characteristic features. We observe that the mass of ice, लिख लेना अपने नोट्स में, mass of ice and mass of water, mass of ice and mass of water No change at all, no change, no change, जैसा था वैसे ही पड़ा हुआ है with time and the temperature remains constant. Temperature आपने 0 डिग्री सेंटीग्रेड पे रखा हुआ है। However the equilibrium is not static. Equilibrium ऐसा लग रहा है ना कि इक्विलिब्रियम मतलब रुका हुआ है, मास में चेंज नहीं आ रहा। हाँ, एक इंटेंस एक्टिविटी जरूर चल रही है, be noticed at the boundary. ये मान लीजिए आइस क्यूब है और ये इसके अराउंड पानी है, ये इसके अराउंड पानी है, और इन सबको बंद किया हुआ है एक क्लोज कंटेनर जो कि इंसुलेटेड है, परफेक्टली इंसुलेटेड है, और टेम्परेचर 0 डिग्री सेंटीग्रेड किया हुआ है। एक intense activity, intense activity can be noted at the boundary between ice and water, molecules from the liquid water, liquid water, molecules from the liquid water colloids इससे टक्करें मार रहे हैं, इससे कोलिजन कर रहे हैं, इससे कोलिजन कर रहे हैं, इससे कोलिजन कर रहे हैं, अगेंस्ट द आइस, आइस के against, and adhere to it, इसे चिपक गए, adhere to it, and some molecules of ice simultaneously escape into liquid water, ice में कन्वर्ट हो गया। साइमल्टेनियसली कुछ आइस के मॉलिक्यूल्स है तो पानी वो भी किसमें एस्केप कर गए, to liquid phase. There is no change in mass of ice and water, there is no change in ice of mass of ice and water as a rate of transfer of molecule from ice into water and of reverse transfer from water into ice are equal. Rate of fusion, जिसको आप मेल्टिंग भी बोल सकते हैं, equals to the rate of freezing. ये दोनों बराबर हो चुके हैं 273 केल्विन पे। It is obvious that ice and water are in equilibrium only at a particular temperature and pressure for any pure substance at which the solid and liquid phases. देखो भाई हुआ क्या, जैसा मैंने आपको बताया कि रेट ऑफ फ्यूजन और रेट ऑफ फ्रीजिंग एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पे क्या हो गए हैं जी, बराबर हो गए हैं। It is obvious that ice and water are in equilibrium only, only at a particular temperature and pressure for any pure substance At which the solid and liquid phases are at equilibrium is called the normal melting and normal freezing point of the substance. अब देखो ना, 0 डिग्री सेंटीग्रेड, 273 केल्विन, ठीक है ना, ये आपका नॉर्मल फ्रीजिंग और मेल्टिंग पॉइंट दोनों सेम ही बात है substance. The system here is a dynamic equilibrium. Dynamic का मतलब है ये दोनों डायरेक्शन में अभी भी मूवेबल है, इधर भी चल रहा है, फॉरवर्ड भी और बैकवर्ड भी चल रहा है। सो, इससे कुछ रिजल्ट्स निकले। Both the opposing processes occur simultaneously, दोनों चलते हैं। मान लीजिए एक पानी का टैंक है, ठीक होगी बात, यहां आपने क्या किया, एक टैप लगा रखी है, यहां इनलेट है, यहां आउटलेट है, आउटलेट से पानी गिर रहा है, आप में से कोई शरारती बच्चा आया, पानी खोल दिया, और इधर इनलेट है, और यहां तक का लेवल पानी का ऑलरेडी था, ठीक होगी बात। तो जिस रेट से इनलेट है उसी रेट से बाहर जा रहा है। तो अगर पानी के इस टैंक में एंटर करने का रेट बाहर निकलने के रेट के बराबर हो जाए, both the opposing processes occur simultaneously, मतलब फॉरवर्ड बैकवर्ड बराबर हो जाए, तो क्या 4 घंटे, 5 घंटे, 6 घंटे बाद भी पानी के लेवल में कोई चेंज आएगा? तो आपका आंसर आना चाहिए नो, पानी के लेवल में कोई चेंज नहीं आएगा। इसी को बोलते हैं हम लोग rate of forward becomes equal to the rate of backward. Both the processes occur at the same rate so that the amount of ice and water remains constant. तो मोलिकुलर लेवल पे यहां एक्टिविटीज हो रही हैं, intense activity can be noticed at the boundary between the ice and water, बिल्कुल हो रहा है, लेकिन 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 जो मास और क्वांटिटीज हैं वो दोनों कांस्टेंट पड़ी हुई है। यह एक डेफिनेशन आ गई है कंक्लूजन में, और बात आपको ये भी पता चल गई फॉरवर्ड एंड बैकवर्ड रेट बराबर हो गए। चलिए एक बहुत बढ़िया सा एक्सपेरिमेंट और करते हैं, liquid vapour equilibrium. Liquid vapour equilibrium देखें, यहां हम एक काम करने जा रहे हैं, एक कंटेनर लेते हैं जी, ओके, यहां फिर क्या करेंगे, एक मैनोमीटर, थोड़ा सा डायग्राम में चेंज कर देते हैं हल्का सा, बना दिया जी मैनोमीटर।
यहां हमने लिक्विड भर दिया, टेम्परेचर हमने कांस्टेंट कर दिया, ये वेपर्स बनी हुई है जी, इसमें मरकरी भरा हुआ है। This equilibrium can be better understood if we consider the example of transparent box carrying the U-shaped tube with mercury, manometer, drying agent like anhydrous calcium chloride और phosphorus pentoxide. देखो NCERT में कितने बढ़िया बढ़िया बातें लिखी हुई हैं। फॉस्फोरस पेंटाऑक्साइड P2O5 भी बोल सकते हैं इसको, P4O10 भी बोल सकते हैं। बच्चे कहते हैं एनहाइड्र-, एनहाइड्रस या डिहाइड्रेटिंग एजेंट्स के नाम हमें याद नहीं है। क्यों याद नहीं है भाई? क्योंकि हमने फोकस ही नहीं किया कभी। तो CaCl2 एक ड्राइंग एजेंट है, P4O10 एक ड्राइंग एजेंट है, is placed for few hours in the box, ताकि वो ह्यूमिडिटी वगैरह सारी की सारी एब्जॉर्ब कर लें। एब्जॉर्प्शन ऑफ ह्यूमिडिटी, ठीक है जी, कुछ देर के लिए इसको रख दिया गया। After removing the drying agent by tilting the box on one side, a watch glass और petri dish containing water is quickly placed inside, ताकि मॉइस्चर बाहर से और एंटर ना कर जाए, क्विकली इसीलिए एंटर करवाया गया है। Okay, it will be observed that the mercury level in the right limb of the manometer slowly increase. बढ़ना ही है वो तो। जो आपके पास मैनोमीटर का ये राइट लिम्ब हो गया, ये लेफ्ट लिम्ब हो गया, तो राइट लिम्ब के अंदर धीरे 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 मरकरी का लेवल अप जाएगा। कारण है ना बच्चे, क्योंकि वेपर बननी स्टार्ट हो गई, इन वेपर्स ने इस पे प्रेशर लगाना स्टार्ट किया। Okay, it will be observed that the mercury level in the right limb of the manometer slowly increases, बिल्कुल इंक्रीज करेगा, and finally attains a constant value. यहां आप चेयर लगा के बैठ जाए देखने के लिए, ठीक है जी, चेयर लगा के आप बैठ जाए, और ये स्टूडेंट है जो इस बात की ऑब्जर्वेशन के लिए कि मरकरी का लेवल कब कांस्टेंट होएगा, और जैसे ही मरकरी का लेवल कांस्टेंट वैल्यू को अचीव किया, that is the pressure inside the box increases and reaches a constant value, also the volume water in the watch glass decrease, decrease करेगा। जो आपने पेट्री डिश या वॉच ग्लास लिया ना, उसके अंदर जो आपने पानी रखा, फिर इस क्लोज कंटेनर में रखा, फिर इसको मैनोमीटर से जोड़ दिया, फिर इसको मैनोमीटर से जोड़ दिया, तो जैसे जैसे मैनोमीटर में मरकरी का लेवल राइट लिम्ब में बढ़ता है, कुछ देर बाद कांस्टेंट हो गया, कुछ देर बाद कांस्टेंट, यहाँ पानी के लेवल में कुछ डाउन हुआ। Initially there was no water vapour inside the box, शुरू शुरू में तो नहीं होता। As water evaporated, the pressure inside the box increases due to the addition of water molecules into the gaseous. तो पानी के लिक्विड मॉलिक्यूल्स पानी के गैस मॉलिक्यूल्स में लगातार बदलते जा रहे हैं। Inside the box, the rate of evaporation is constant. However, the rate of increase in pressure decreases with time due to condensation. अब उल्टा प्रोसेस भी स्टार्ट हो गया into water. Finally it leads to an equilibrium. Finally it leads to an equilibrium. ये फिर एक इक्विलिब्रियम पे पहुंचेगा where there is no net evaporation. This implies that the number of water molecules from the gaseous state into the liquid state also increases till the equilibrium is attained. The rate of evaporation, rate of condensation दोनों के दोनों बराबर हो गए। H2O liquid is equals to H2O vapors. At equilibrium, the pressure exerted by molecules at the given temperature remains constant. तभी मैंने कहा था ना आपको कि जब भी कोई इक्विलिब्रियम सेटअप आएगा तब आपके पास कुछ ना कुछ मेजरेबल, ऑब्जर्वेबल प्रॉपर्टी कांस्टेंट होएगी। तो यहाँ हमारे पास एक बहुत बढ़िया सी डेफिनेशन जो ट्वेल्थ क्लास में भी आएगी वो कांस्टेंट हो गई है। At equilibrium the pressure exerted by the water molecules at given temperature remains constant and is called the equilibrium vapor pressure of water or just vapor pressure. Vapor pressure of water increases with temperature. If the above experiment is repeated with methyl alcohol, methanol, इसी एक्सपेरिमेंट को आप एसीटोन के साथ भी कर लें, एसीटोन के साथ भी कर लें, ईथर के साथ भी कर सकते हैं, ठीक है ना जी। It is observed that different liquids have different equilibrium pressure. वो तो रूल है, जितने लिक्विड उतने टाइप के इंटरमोलिकुलर फोर्सेस। चैप्टर आपका इंतजार कर रहा है।
वाइटरे इंस्टीट्यूट के अंदर Chemistreewale Sir, vapor pressure at the same temperature and the liquid which has a higher vapor pressure is more volatile and has a lower boiling point. और VP VP का बहुत बढ़िया सा इनवर्स का रिलेशन भी निकल आया VP VP का, इस पे बात होएगी, चैप्टर है हमारे पास solution. Vapor pressure the same temperature and the liquid which has higher vapor pressure, इसका भी पूरा फंडा है क्योंकि बॉइलिंग पॉइंट की डेफिनेशन जैसी पढ़ लोगे ना तो आपको ये बात समझ में आ जाएगी। गिवन टेम्परेचर पे जिसका वेपर प्रेशर ज्यादा है उसका बॉइलिंग पॉइंट कम होएगा and the liquid which has a higher vapour pressure is more volatile, वो तो है ही <laughs> जिसका, जिसका वेपर प्रेशर ज्यादा हो रहा है गिवन टेम्परेचर पे पक्का कि उसका बॉइलिंग पॉइंट कम है और वो ज्यादा वोलेटाइल है, वो ज्यादा वोलेटाइल है। If we expose three watch glasses containing separately 1 milliliter of acetone, तीन वॉच ग्लास हैं, एक में एसीटोन, देख लो भी अगर आप चैप्टर पढ़ रहे हो इक्विलिब्रियम तो क्या ऐसी बातें आप NCERT ने जो लिखी हैं क्या रियल में आप पढ़ रहे हो? नहीं पढ़ रहे हो तो कहीं ना कहीं आपको NCERT पे शिफ्ट होना ही पड़ेगा, होना ही पड़ेगा। मैं इसके बाद आपको एविडेंस दे रहा हूं भाई, इसके साथ ही मैं नीट के पेपर भी जोड़ रहा हूं, ओके, नीट के क्वेश्चन भी जोड़ रहा हूं। Now acetone, ethyl alcohol and water to atmosphere and repeat the experiment with different volumes of the liquid in the warmer room. Clear? It is observed that in all such cases the liquid eventually disappears and the time taken for complete evaporation depends on, depends on, depends on number one, nature of liquid. कहीं उसके अंदर कोई हाइड्रोजन बॉन्ड तो नहीं है, कहीं वो पोलर नेचर का तो नहीं है, कहीं उसके अंदर कोई अलग से वैन डर वाल फोर्सेस का एग्जिस्टेंस तो नहीं है, नेचर। फिर अमाउंट कितनी ली आपने, मान लो एक का 10 एम एल ले लिया, एक का 1 लीटर ले लिया, आप कहेंगे यार देखो ये जल्दी उड़ गया और वो 1 लीटर वाला टिका पड़ा जबकि वो ज्यादा वोलेटाइल है। भाई अमाउंट भी तो ज्यादा है ना, अमाउंट ऑफ लिक्विड। तीसरी बात, the temperature, very very important temperature. When the watch glass is open to the atmosphere, the rate of evaporation remains constant, but the molecules are dispersed into large volume of the room. As a consequence, the rate of condensation from the vapor to liquid state is much less than the rate of evaporation. Condensation की तो बात भूल जाओ ना भाई, आपने क्या कर दिया है, कंटेनर को ओपन, और जब कंटेनर ओपन हो गया है तो मैक्सिमम लिक्विड एस्केप कर रहा है, और मैं बिल्कुल गारंटी के साथ बोल रहा हूँ वहाँ कोई भी इक्विलिब्रियम अटेन नहीं होएगा। तो इक्विलिब्रियम के कैरेक्टरिस्टिक्स में when the container is, तो एक डेफिनेशन की बात हमारे बीच में चल रही है ना, these are open systems and it's not possible to reach equilibrium in an open system. किसी ओपन सिस्टम कैसे हो पाएगा भाई? ओपन सिस्टम में तो मैक्सिमम चीजें तो एस्केप कर जाएँगे, तो ओपन सिस्टम में कभी भी आप इक्विलिब्रियम स्टैब्लिश नहीं कर सकते हैं। Now water and water vapours are in equilibrium position at atmospheric pressure 1.013 bar 1 atm and at 100 degree centigrade in closed vessel. The BP point of water is 100 degree and pressure 1.013 bar pressure. For any pure liquid at 1 atm, the temperature at which the liquid and vapor are at which the liquid and vapor are at equilibrium is called the normal boiling point of the liquid. Boiling point of the liquid depends on the atmospheric pressure. Boiling point atmospheric pressure पे डिपेंड करता है, इसको बढ़ाते जाओ, ये आपने स्टेट्सोमीटर में पढ़ा ना। It depends on the altitude of the place. At high altitude boiling point, भाई प्रेशर कम हो गया ना, बॉइलिंग पॉइंट क्या कर जाएगा, डिक्रीज कर जाएगा। अब है सॉलिड वेपर, आई थिंक आप समझ गए होंगे किसकी बात कर रहा है ये। आपसे अब सब्लिमेशन की जो प्यूरिफिकेशन में आप पढ़कर आए हो अभी fresh, let us now consider the systems where solids sublime to vapor, solids sublime to vapor. If we place solid iodine in a closed vessel, if we place solid iodine in a closed vessel, after some time the vessel gets filled up with violet vapors and the intensity of color increases with time. जैसे जैसे टाइम चलता जाएगा कलर की इंटेंसिटी, और आपको पता है जो आयोडीन है उसका जो कलर है वो आपके पास वॉयलेट कलरेशन है, वॉयलेट कलरेशन है, ठीक है जी। After certain time the intensity of colour becomes constant, जैसा कि पीछे भी हुआ था भाई, N2O4 NO2 में आपने देखा पेल ब्राउन हो गया था वो। And this stage equilibrium is attained, hence solid iodine sublime to give iodine vapors and the iodine vapor condensed to liquid, uh, sorry, solid iodine. The equilibrium can be represented as solid I2 solid, I2 से I2 vapours बन रहे हैं। Other example showing that kind of equilibrium are camphor भी, अमोनियम क्लोराइड आपको याद होगा, मैंने एबीसी याद करवाई थी आपको। A for ammonium chloride, B for benzoic acid, C for the camphor, C for the camphor. Okay, अब आपके पास है equilibrium involving dissolution of solid और gas in liquid. Solid in liquids का इक्विलिब्रियम आएगा, solids in liquid, solid and liquid, liquid and gas, solid and gas. Now solid in liquid, जैसा कि मैंने आपको पीछे भी दिखाया था, अगर आप मेरी बात को प्रॉपरली वर्ड टू वर्ड सुन रहे थे, और यहां देखिए आप पांच टाइप के इक्विलिब्रियम थे आपके पास, पांच टाइप के इक्विलिब्रियम। उन पांच टाइप के इक्विलिब्रियम के अंदर ये देखिए solid liquid, liquid gas, solid gas. Now जो दो इक्विलिब्रियम्स हैं, solid in liquid, gas in liquid, ये अब मैं दो बचे हुए आपको फिजिकल इक्विलिब्रिया के इक्विलिब्रियम्स पढ़ा रहा हूं। Now listen carefully, इसमें हो क्या रहा है, हुआ क्या जी, इक्विलिब्रियम का टाइप है सॉलिड इन लिक्विड। मान लो आप शुगर लेके बैठ गए, उसको पानी में घोल दिया, तो शुगर इन वाटर का एक सॉल्यूशन बन गया, solid in liquids. We know from our experience that we can dissolve only a limited amount of salt or sugar in given amount of water at room temperature if we make a thick sugar syrup solution by dissolving sugar at a high temperature, sugar crystals separate out. If we cool the syrup to the room temperature, we call it a saturated solution when no more of solute can be dissolved in it at a given temperature. हर एक सॉलिड की एक मैक्सिमम कैपेसिटी, एक मैक्सिमम कैपेसिटी होती है जो सोल्यूबिलिटी को इंडिकेट करती है। The concentration of solute in a saturated solution depends upon the temperature. In a saturated solution a dynamic equilibrium, वही बात बार बार आपसे बोल रहा हूं कि जिस क्वांटिटी में मैक्सिमम क्वांटिटी में सोल्यूट डिसोल्व हो सकता है, उसके बाद अगर आप उसको डिसोल्व करने की कोशिश करते हो तो वो नहीं घुलेगा, उसी का नाम आपने सैचुरेटेड सॉल्यूशन दे रखा है, उसी का नाम आपने सैचुरेटेड सॉल्यूशन दे रखा है। और यहां मैं आपसे कह सकता हूं no more solute will be dissolved. इससे ज्यादा सोल्यूट नहीं घुल सकता। In a saturated solution a dynamic equilibrium exist between the solute molecules in the solid state and in the solution. Sugar, sugar solid, and the rate of uh, dissolution of sugar equals to rate of crystallization. जिस रेट से घुल रही है उसी रेट से बाहर भी निकल रही है। Equality of two rates and dynamic nature of equilibrium has been confirmed with the help of radioactive sugar. If we drop some radioactive sugar into saturated solution of non-radioactive sugar, then after some time radioactivity is observed both in the solution and in the solid sugar. Initially, there were no radioactive sugar molecules in the solution, but due to dynamic nature of equilibrium, there is exchange between the radioactive and non-radioactive sugar molecules between the two phases. अब थोड़ा सा समझे इस बात को, हुआ क्या? ये कंटेनर है, इसमें पानी भर रखा है, ये मान लीजिए 100 मिलीलीटर पानी है, और हम मान लेते हैं शुगर की मैक्सिमम कैपेसिटी 10 ग्राम पर 100 मिलीलीटर है, ठीक होगी बात, उतनी आपने इसमें घोल दिया। अब एक सैचुरेटेड सॉल्यूशन का फॉर्मेशन हो गया। अब आपने क्या किया, सैचुरेटेड सॉल्यूशन बनने के बाद आप चेक करना चाहते हैं, just we want to check, ये चेकलिस्ट लगा दी, क्या ये डायनामिक है, क्या ये अभी भी चल रहा है। तो आपने पता है क्या किया, इक्विलिब्रियम में, एट इक्विलिब्रियम इसके अंदर रेडियो एक्टिव शुगर, रेडियो एक्टिव का मतलब क्या है, ट्रेस कर पाओगे, रेडियो एक्टिव शुगर मिक्स कर दी, रेडियो एक्टिव शुगर मिक्स कर दी। अब जैसी आपने इसके अंदर रेडियो एक्टिव शुगर मिक्स की ना, जैसी आपने इसके अंदर रेडियो एक्टिव शुगर मिक्स की, अगर ये रेडियो एक्टिव शुगर प्रेसिपिटेट हो जाए, क्रिस्टल आउट हो जाए, लिक्विड में ना मिले, तो आप समझ लो, तो आप समझ लो कि कहीं ना कहीं ये स्टैटिक है, बट एक्चुअल में ऐसा होता नहीं है। एक्चुअल में क्या होता है, एक्चुअल में थोड़ी देर बाद radioactive sugar, radioactive sugar solution में आपको मिलती है। मान लो 10 ग्राम ना चीनी घुलती है, शुगर घुलती है, तो होएगा पता है क्या, 10 ग्राम ही घुली रहेगी, लेकिन घुली हुई शुगर में से कुछ क्वांटिटी क्रिस्टल आउट हो जाएगी और रेडियोएक्टिव अब नया पार्टिसिपेशन स्टार्ट कर लेगी। इसका मतलब ये इक्विलिब्रियम रुका नहीं है। The ratio of radioactive to non radioactive molecules in the solution increases till it attains a constant value. Clear? तो गैसेस इन लिक्विड पे भी सेम फंडामेंटल एप्लीकेबल हो रहा है। तो अगर आप इस बात को एग्जैक्टली अपने दिमाग में डाल गए कि कैसे एक इक्विलिब्रियम डायनामिक नेचर का है, तो आप CHEMICAL EQUILIBRIUM पर भी इसको प्रॉपरली अप्लाई कर पाओगे। Gases in liquids, when a soda water bottle is opened, some of the carbon dioxide gas, Pepsi Coke तो पिया होगा आपने, नहीं पिया तो बहुत अच्छी बात है, देखा तो होगा आपने। तो CO2 को पानी में डिसोल्व करके हमने कार्बोनेटेड सॉल्यूशन बना लिया। When a soda water bottle is opened, some of the CO2 gas dissolved in it fizzes out rapidly. Eppifizz का नाम सुना होगा ना, वो जो कार्बन डाइऑक्साइड घुली हुई है उसी के नाम से आ रखा है ये। The phenomenon arises due to the difference in solubilities of CO2 at different pressures. बिल्कुल है जी, इसको लेकर हमारे 12वीं क्लास में एक चैप्टर भी लिखा गया है सॉल्यूशन, उसके अंदर हेनरीज लॉ की बात कर रखी है कि जैसे जैसे प्रेशर बढ़ाएँगे mole fraction of the gas भी बढ़ेगा। There is equilibrium between the molecules of gaseous state and the molecules dissolved in the liquid under pressure. So CO2 gas, CO2 in solution. This equilibrium is governed by Henry's law. 11th class में हेनरी लॉ का जिक्र हो रखा है। तो बच्चों समझ लो कि ये सब बातें आपको 11th class के इक्विलिब्रियम में भी डिस्कस होनी चाहिए, डिस्कस होनी चाहिए। Which states that the mass of gas dissolved in a liquid mass of solvent at any temperature is proportional to the pressure of gas above the solvent. भाई सिंपल सी बात है, जितना प्रेशर आप लिक्विड पर बढ़ाते चले जाएँगे उतना गैस ज्यादा घुलेगी। जनरल फॉर्म में इसको कुछ ऐसे लिखा गया था कि M directly proportional to P। M मतलब मास ऑफ गैस हो गया, P pressure applied हो गया, जितना आप प्रेशर बढ़ाएँगे उतना गैस की क्वांटिटी ज्यादा घुलेगी, which states that the mass of a gas dissolved in a liquid, dissolved in a given mass of a solvent at any temperature is proportional to the pressure of gas above the solvent. This amount decreases with increase of the temperature. Simple है, इसको भी मैं आपको बता दूँ, गैस का जनरली लिक्विड वाटर में घुलना एक एक्सोथर्मिक प्रोसेस है। कभी आपको अपनी मम्मा को कहते सुना होगा आपने कि ठंडे पानी में, ठंडे दूध में चीनी घुलेगी नहीं, गर्म दूध में घुलेगी। तो वो जानते हैं कि जो process by default endo endo endo, आगे समझाऊँगा मैं, एंडोथर्मिक है, उसको अगर फॉरवर्ड भेजना हो तो आपको टेम्परेचर बढ़ाना है, और जो एक्सोथर्मिक है उसको अगर फॉरवर्ड भेजना हो तो आपको कूलिंग करवानी है। This amount decreases with, highlight कर लेना, this amount decreases with increase of the temperature. The soda water bottle आपने देखा ही है, CO2 जैसे जैसे गर्म होएगा सोडा वाटर, पेप्सी को, कार्बोनेटेड वाटर, CO2 बाहर निकलती रहेगी। एक्सोथर्मिक प्रोसेस है भाई। The soda water bottle is sealed under pressure of a gas when its solubility in water is high. As soon as the bottle is opened, some of dissolved CO2 gas escape to reach a new equilibrium condition required for the lower pressure, namely its partial pressure in the atmosphere. This is how the soda water bottle, when left open to the air for some time, turns flat. It can be generalized that for solid liquid equilibrium there is only one temperature melting point at 1 atm at which the two phases can coexist. If there is no exchange of heat with the surrounding, the mass of two phases remains constant. For liquid vapor equilibrium, the vapor pressure is constant. For dissolution of solid in liquid, the solubility is constant. For dissolution of gas in liquid, the concentration of gas in liquid is proportional to the pressure, जिसको आपने हेनरीज लॉ कहा हुआ है। देखिए कितना बढ़िया बढ़िया तरीके से NCERT ने PHYSICAL EQUILIBRIUM को एक्सप्लेन किया है और बाद में उन्होंने इन सब बातों को एक समरी में भी बनाया है। Clear, it can be generalised that जो पुराना पाँचों के पाँचों इक्विलिब्रियम का उसने बहुत बढ़िया तरीके से समरी बना के बताई है। अगर लिक्विड वेपर इक्विलिब्रिया तो प्रेशर, वेपर प्रेशर की बात हुई, solid liquid equilibria MP freezing constant हुआ, solute solid solute in solution तो यहाँ सोल्यूबिलिटी कांस्टेंट हुई, और ये इक्विलिब्रियम जिसके बारे में आपसे बात कर रहे थे सब्लिमेशन वाला, तो सब जगहों पे कुछ ना कुछ एक कांस्टेंट क्वांटिटी हुई है। और आपको ये भी पता चला है it is the dynamic in nature, rate of forward backward बराबर हो जाएँ तो तीन फीचर आपके सामने मेन मेन निकल कर आ गए। रेट ऑफ फॉरवर्ड बैकवर्ड बराबर हो गया, कुछ ना कुछ मेजरेबल प्रॉपर्टी कांस्टेंट हो गई। तीसरी बात, तीसरी बात, तीसरी बात क्या कि कहीं ना कहीं ये डायनामिक इन नेचर है, लगेगा रुक गया बट रुकता नहीं। इन तीन बातों को अपने दिमाग में, दिलो दिमाग में अच्छे तरीके से सेट कर लें, बहुत अच्छी तैयारी आपकी हो जाएगी। अब general characteristic of equilibrium involving physical processes. For the physical processes discussed above, following characteristics are common to the system at equilibrium. Equilibrium is possible only in close, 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 close. जब उसके अंदर कोई गैस इन्वॉल्व हो। Both the opposing processes occur at the same rate, मतलब उसमें डायनामिक भी है but stable condition. All measurable property remains constant. Clear? When equilibrium is attained for the physical process, it is characterized by constant value one of its parameter at the given temperature. मान लीजिए वेपर प्रेशर हो सकता है, सोल्युबिलिटी हो सकती है। Clear? The magnitude of such quantities at any stage indicates the extent to which the physical process has proceeds before reaching the equilibrium. The magnitude of such quantities at any stage indicates the extent to which the physical process has proceeds. Quantity से पता चलता है कि ये फिजिकल प्रोसेस कितना हो चुका है, कम हुआ ज्यादा हुआ, वो उससे कंफर्म होता है आपको ना। तो अब हम लोग बात करेंगे अबाउट the CHEMICAL EQUILIBRIUM। ठीक है जी, हाँ जी। तो equilibrium in chemical processes, dynamic equilibrium के बारे में अब हम डिस्कशन करने वाले हैं। ठीक है जी, तो देखते हैं जी क्या लिखा है इसके अंदर। तो डायनामिक इक्विलिब्रियम इसकी इंफॉर्मेशन लेते हैं। नाउ लिसन केयरफुली, एक एक बात को ध्यान से सुनिएगा क्योंकि चैप्टर का वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट अब स्टार्ट हो गया। Analogous to the physical systems, chemical reaction also attain a state of equilibrium. क्या कह रहा है कि अगर कभी भी कोई केमिकल सब्सटेंस इक्विलिब्रियम में इन्वॉल्व हो तो उसको हम CHEMICAL EQUILIBRIUM बोलते हैं। These reaction can occur. पहले क्या था, फिजिकल स्टेट थी, solid liquid liquid gas gas, uh, solid like. These reaction can occur both in forward as well as backward. आपके सामने ये फॉरवर्ड भी चल रहा है, बैकवर्ड भी चल रहा है। चलो, when the rates of, पुरानी बात, rate of forward becomes equal to the rate of backward, तो इससे आप क्या कहेंगे, becomes equal, the concentration of reactant and product remains constant. बड़ी इंपॉर्टेंट बात है जो पहले भी आपको बता चुका हूं कि मेजरेबल प्रॉपर्टीज में जब कॉन्सेंट्रेशंस आपके पास कांस्टेंट हो जाए, कॉन्सेंट्रेशंस कांस्टेंट हो जाए, मैं फिर आपसे कह रहा हूं कॉन्सेंट्रेशंस कांस्टेंट हो जाए, न कि बराबर हो जाए, कांस्टेंट हो जाए। तो पहला करेक्टर आप अपने दिमाग में सेट करें, रेट का बराबर होना, रेट का बराबर होना, स्पीड का बराबर होना। ग्राफ बना के बताता हूँ थोड़ी देर में मैं आपको। कॉन्सेंट्रेशंस का कांस्टेंट होना, रेट का बराबर होना और कॉन्सेंट्रेशंस का कांस्टेंट होना। This is a state of chemical equilibrium. This equilibrium is dynamic in nature. तीसरी प्रॉपर्टी जो ऑलरेडी आपको मैं बार-बार बता चुका हूं कि अगर किसी इक्विलिब्रियम में हमें बात करनी हो, rate of forward become backward becomes equal, हाँ, measurable property like concentration constant हो गई है, हम्म, और उसके बाद डायनामिक इन नेचर है, तो डायनामिक इन नेचर की बात को ही अभी मैं NCERT से आपको बता रहा हूं। Equilibrium is dynamic in nature as it consists of a forward reaction in which the reaction reactant gives product and reverse reaction in which the products gives the original reactant. तभी तो रिवर्सिबल रिएक्शन का कैरेक्टरिस्टिक होएगा क्या? इक्विलिब्रियम। बेटर कंप्रहेंशन, हमने ए बी सी डी तीन, अ, एक साइड रिएक्टेंट दूसरे साइड प्रोडक्ट ले लिए। रिवर्सिबल रिएक्शन है तो साइन रिवर्सिबल रिएक्शन क्या है? With passage of time, with the passage of time there is accumulation of the product CD and the depletion of the reactant A and B. This leads to a decrease in rate of forward reaction and an increase in the rate of reverse reaction. जैसे जैसे समय निकलेगा फॉरवर्ड रिएक्शन बढ़ती चली जाएगी। This leads to a decrease in the rate of, कारण है ना, जो रिएक्टेंट्स आपके पास, जो रिएक्टेंट्स आपके पास उनकी कॉन्सेंट्रेशन लगातार घटती जा रही है, हाँ, तो जो रेट ऑफ फॉरवर्ड है वो डाउन जाता जा रहा है इनिशियली। हम्म, तो इसको अगर ग्राफिकली हम समझें, लो जी यहां मैंने क्या लिख दिया है टाइम, यहां मैंने क्या लिख दिया कॉन्सेंट्रेशन। शुरू शुरू में मेरे पास रिएक्टेंट एक्सेस थे जब टाइम is equal to zero था, इनकी कॉन्सेंट्रेशन घटती जा रही है, दूसरी तरफ कॉन्सेंट्रेशन बढ़ती जा रही है। क्लियर? अब हुआ क्या, एक जगह पहुंचकर मेरे पास रिएक्टेंट की कॉन्सेंट्रेशन जब प्रोडक्ट की कॉन्सेंट्रेशन के बराबर हुई, लेकिन इस बात की कोई गारंटी नहीं है कि कॉन्सेंट्रेशन बराबर होकर आपका इक्विलिब्रियम अचीव होगा, तो हमने हल्का सा चेंज के साथ चलना है। इस साइड में हमने रेट लिख देना है। हाँ, इस बात की अब गारंटी हो गई है, जब rate of forward rate of backward दोनों के दोनों बराबर हो गए तो उसको हम लोगों ने स्टेट ऑफ इक्विलिब्रियम कह देना है, उसको हमने स्टेट ऑफ इक्विलिब्रियम कह देना है। This leads to the decrease in the rate, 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 rate of the forward, hmm, क्योंकि कॉन्सेंट्रेशन घटती जा रही है, एनकाउंटर्स, टक्करें, कोलिजन्स भी घटती जा रही हैं, and increase in the rate of reverse reaction, जैसा कि आप ग्राफ से देख पा रहे हैं। तो ये कॉन्सेंट्रेशन वर्सेस टाइम है। तो मैं आपसे बार-बार कह रहा हूं कि कॉन्सेंट्रेशंस कांस्टेंट होंगी। हाँ, वो कोई इंस्टेंट हो सकता है कि कॉन्सेंट्रेशंस उनकी बराबर भी हो जाए, लेकिन कांस्टेंट होंगी। Attainment of the chemical equilibrium, eventually the two reactions occur. Eventually the two reactions occur at the same rate and the system reaches a state of equilibrium. वो तो होना ही था, जब rate of forward becomes equal to क्या हो गया, रेट ऑफ बैकवर्ड। ठीक है जी। Similarly the reaction can reach the state of equilibrium even we start with only C and D, that is no A and B being present initially, as the equilibrium can be reached from either of the direction. Equilibrium किसी भी साइड से रीच करवाया जा सकता है। एक दो क्वेश्चन है, मैं बाद में अटेम्प्ट करवाता हूं इसको। इस क्वेश्चन को भी अटेम्प्ट कर सकते हो आप कि which of the following points indicated on graph represent the equilibrium. और मैं बार-बार आपसे कह रहा हूं, कॉन्सेंट्रेशन या मोलर कॉन्सेंट्रेशन, कॉन्सेंट्रेशन का कांस्टेंट होना जरूरी है, बराबर होना जरूरी नहीं है। ठीक है जी। तो इस ग्राफ के अंदर कॉन्सेंट्रेशन में चेंज होने बंद हो गए, इसके अंदर हाइड्रोजन नाइट्रोजन अमोनिया की कॉन्सेंट्रेशन में चेंज होने बंद हो गए। तो ये जो पी एन एम पॉइंट्स हैं ये इक्विलिब्रियम पॉइंट्स को इंडिकेट कर रहे हैं। क्यू पे बराबर हुई और बराबर होना कंडीशन नहीं है, बराबर होना कंडीशन नहीं है, बराबर होना कंडीशन नहीं है। चलिए वैसे इस क्वेश्चन को भी अटेम्प्ट कर सकते हैं आप। The chemical reaction A equilibrium B, equilibrium B will be achieved when, when the velocity mean rate of conversion A to B, जैसे NCERT में A plus B change to C D लिखा है ना, and that to B to A, यहाँ A B लिखा है। जब रेट ऑफ फॉरवर्ड बैकवर्ड के बराबर हो गया तो उसको आपने इक्विलिब्रियम कह दिया। तो दो अच्छे क्वेश्चन जो आप अटेम्प्ट कर सकते हैं। CHEMICAL EQUILIBRIUM का मतलब मैं आपको बता चुका हूं कि आपको किसी भी CHEMICAL EQUILIBRIUM के अंदर केमिकल स्पीसीज लेके चलनी पड़ेगी। एक रिवर्सिबल रिएक्शन है, एक क्लोज कंटेनर में करवाई जा रही है जिसमें गैस इन्वॉल्व है। A stage is reached when none of the observable property of the system appears to change with the passage of time. पहली बात, रेट ऑफ फॉरवर्ड बैकवर्ड बराबर हो गए, टेम्परेचर प्रेशर इंटेंसिटी कलर, ये जो ऑब्जर्वेबल प्रॉपर्टी है वो कांस्टेंट हो गई है। ये मैंने पॉइंट बताया आपको इक्विलिब्रियम का, इसमें अचीव हो गया।
किसी भी डायरेक्शन से हम इक्विलिब्रियम को अटेन कर सकते हैं, चाहे हम ए बी से स्टार्ट करके सी डी पे पहुँचे या हम सी डी से स्टार्ट करके ए बी पे पहुँच जाएँ। इक्विलिब्रियम किसी भी डायरेक्शन से स्टार्ट किया जा सकता है। Chemical equilibrium can be attained from either of the direction. Equilibrium between N2O4 वाला एग्जांपल मैं आपके सामने रख रहा हूँ, इसको चेक करें आप। देखो हुआ क्या, आइस बाथ के अंदर N2O4 जो कि एक कलरलेस लिक्विड है, लिया हुआ जी, ओके। फिर हमने क्या कहा, इक्विलिब्रियम मिक्सचर को हमने हाईलाइट किया कि ये इसका इक्विलिब्रियम मिक्सचर है पेल ब्राउन, आपको याद आ रहा होगा अगर आप वीडियो में कॉन्टिन्यूअसली देख पा रहे हैं तो। अब हुआ क्या जी, जब मैंने इसको 25 डिग्री पर ले लिया तो N2O4 to NO2, N2O4 to NO2, N2O4 to NO2 में कन्वर्ट हुआ और इक्विलिब्रियम पे पेल ब्राउन कलर, ये दोनों मुझे वहाँ मिल गए, वहाँ मुझे मिल गए। अब अगर मैं इसको जीरो डिग्री से, अगर मैं इसको जीरो डिग्री से 100 डिग्री पे लेकर आऊँ तो रिएक्शन मैक्सिमम फॉरवर्ड है, मैक्सिमम फॉरवर्ड है, इस वजह से NO2 ज्यादा बना और ये रेडिश ब्राउन है बॉइलिंग वाटर के अंदर 100 डिग्री पे, जबकि एट 25 डिग्री ये इक्विलिब्रियम पे है। तो अगर मैं NO2 से स्टार्ट करके आऊँ तो भी पेल ब्राउन है और N2O4 से स्टार्ट करके आऊँ तो भी पेल ब्राउन है 25 डिग्री पे। तो इक्विलिब्रियम को किसी भी डायरेक्शन से अटेन किया जा सकता है। लाइनें सुनो, chemical equilibrium can be attained from either either of the direction. Equilibrium between N2O4 colourless gas, NO2 reddish brown gas can be attained whether we start the reaction with pure N2O4 at 0 degree centigrade और pure NO2 at 100 degree centigrade. ये मैंने आपको बना के बताया। Equilibrium can be attained from both of the sides whether we start by taking, चाहे तो H2N2 ammonia का बनना ले लो या अमोनिया लेकर उसका डिकम्पोजिशन हम स्टडी कर लें। तो ये दोनों बातें बड़ी अच्छी हैं और दोनों एग्जाम्पल बड़े अच्छे हैं, इसके बारे में हम कॉन्टिन्यूअसली आपको सिखा रहे हैं। Now listen.
जी। Equilibrium can be attained from both of the sides, जैसा मैंने आपको बताया। अब एक अगला एग्जांपल आपके पास है N two three H two ammonia, Haber process से अमोनिया का बनना, हैबर प्रोसेस से अमोनिया का बनना, ठीक है जी। तो इसमें आप देखो, अगर मैं स्टार्ट अमोनिया का प्रिपरेशन N2 और 3H2 से कर रहा हूं और जस्ट उल्टा करें, अमोनिया का डिकम्पोजिशन करवा दें। Similarly let us consider the reaction H2I2 2HI. If we start with equal initial concentration of H2I2, the reaction proceeds in the forward direction and the concentration of H2I2 decreases while that of HI क्या करेगा, इंक्रीज करेगा until all of these become constant at equilibrium. उसके लिए एक फिगर हमें देखना पड़ेगा, वो है 7.5। हुआ क्या जी, आपने हाइड्रोजन और आयोडीन की इक्वल क्वांटिटीज लेकर अपना काम शुरू किया और फिर धीरे धीरे इनकी कॉन्सेंट्रेशन कॉन्सेंट्रेशन घटती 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 जा रही है। अब एक टाइम ऐसा है जिसको आपने ऑब्जर्व करना है, इसको यूँ करता हूं मिड में जाके रुकता हूं मैं यहां पर, ठीक है। यहां इक्विलिब्रियम अचीव हुआ, इक्विलिब्रियम अचीव हुआ, हाइड्रोजन आयोडीन कंज्यूम हो रहे, लेकिन जैसे ही इनका कंजप्शन शुरू हुआ, इधर से HI का, इधर से HI का प्रोडक्शन शुरू हो गया। रिएक्शन में यहां का जो पार्ट है वो H2 I2 arrow 2HI, और यहां अगर मैं रिएक्शन को उल्टा चलाता हूं, मैं HI से स्टार्ट करता हूं H2I2, तो कहीं ना कहीं ये दो इक्विलिब्रियम्स को कलेक्टिवली इकट्ठा करके लिखा हुआ है, दो इक्विलिब्रियम्स को कलेक्ट कर दिया गया है। एक इक्विलिब्रियम जो स्टार्ट हुआ, एक इक्विलिब्रियम जो स्टार्ट हुआ H2I2 2HI, दूसरा स्टार्ट हुआ 2HI H2I2, but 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 जब इक्विलिब्रियम कंडीशंस मेंटेन हुई, लेकिन जब इक्विलिब्रियम कंडीशंस मेंटेन हुई तो इक्विलिब्रियम यहां जाकर इक्वली अचीव हुआ है, चाहे मैं रिएक्शन को कहीं से भी स्टार्ट करूं, we can also start with HI alone and make the reaction to proceed in the reverse direction. The concentration of HI will decrease and the concentration of H2I2 will increase until they become constant when equilibrium is reached. If total number of H and I atoms are same in the given volume, the same equilibrium mixture is obtained whether we start if from pure reactant or from the pure product. तो बहुत अच्छा एक क्वेश्चन है। अगर आप नंबर वन पे चले, measurable properties constant, rate of forward equals to rate of backward. तीसरी बात, हम किसी भी इक्विलिब्रियम रिएक्शन को कहीं से भी स्टार्ट कर सकते हैं। अब है वेरी इंपॉर्टेंट लाइन जिसके बारे में मैं लंबे टाइम से बोलता आ रहा हूं, ये डायनामिक इन नेचर है। जैसे कि मैंने रेडियोएक्टिव शुगर से PHYSICAL EQUILIBRIUM समझाया, the Reaction doesn't stop at equilibrium, but the rate at which the forward reaction occurs is same as the rate, rate at which the backward reaction occurs. मतलब rate of forward becomes equal to the rate of backward. ये बात तो आप इनफाइनाइट टाइम पढ़ चुके हो अब तक। The dynamic nature of equilibrium or chemical equilibrium can be demonstrated in the synthesis of ammonia by Haber process. बड़ा सिंपल है, N2, H2 और अमोनिया। ध्यान से सुनना मेरी बात को। अब आप मान लो आपने रिएक्शन स्टार्ट की है N2 से H2 से और अमोनिया बन गया, ठीक है जी। इक्विलिब्रियम पे ये भाई साहब भी हैं, ये भाई साहब भी हैं और ये भाई साहब भी हैं। अब आपने क्या किया, इसका डायनामिसिटी प्रूव करने के लिए इनके अंदर ऐड कर दिया इक्विलिब्रियम के चलते चलते हाइड्रोजन का आइसोटोप ड्यूटीरियम। कोई भी फर्क नहीं है, बस थोड़ा सा स्पीड कम होती है रिएक्शन की ड्यूटीरियम के साथ। चलो हुआ क्या, यहां अब अगर इक्विलिब्रियम पे, अगर इक्विलिब्रियम पे नाइट्रोजन ही मिलता है, हाइड्रोजन ही मिलता है, अमोनिया ही मिलता है, ड्यूटीरियम मिलता है, तो आप इसको स्टैटिक कह के निकल लें। लेकिन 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 ऐसा नहीं होता है, लेकिन लेकिन ऐसा नहीं होता है। क्या होता है जी, इक्विलिब्रियम पे आपको N2 भी मिला, D2 भी मिला, अमोनिया भी मिला, इसके अलावा आपको हाइड्रोजन, जो यहां हाइड्रोजन था उससे रिएक्शन किया हुआ HD भी मिला, अमोनिया के दो बॉन्ड के साथ एक D भी मिला, एक बॉन्ड H के अलावा दो D वाला मिला और ND3 भी मिला। इसको देखकर तो आप टेंशन में आ गए, लेकिन मुझे लगता है आपको टेंशन में नहीं आना चाहिए, आपको तो खुश होना चाहिए। ये तो नाराज हो गए, आपको खुश होना चाहिए। क्यों होना चाहिए? क्योंकि आप जानते थे कि during the reaction at the equilibrium ये स्टैटिक नहीं है, रिएक्शन में अभी भी एन एन वाले एच एच वाले बॉन्ड टूट रहे थे और एन एच वाले बन भी रहे थे और वो बैकवर्ड में टूट भी रहे थे। The dynamic nature of a chemical equilibrium can be demonstrated in the synthesis of ammonia by the Haber process. In a series of experiments, Haber started with the known amount of dinitrogen dihydrogen maintained at high temperature pressure and at a regular interval determined the amount of ammonia present. He was successful in determining also the concentration of unreacted hydrogen. Nitrogen shows that after a certain time the composition of mixture remains the same even though some of the reactant are still present. वो तो हो ही गई क्योंकि equilibrium है। Still this constancy in the composition indicates that the reaction has reached equilibrium.
अगर कॉन्स्टेंसी आ गई, जैसे कि पीछे एक वो मैनोमीटर में आई थी, in order to understand the dynamic nature of reaction, synthesis of ammonia is carried out with exactly the same starting condition of partial pressure and temperature, but using, using, using deuterium in place of hydrogen. The reaction mixture starting either with hydrogen deuterium reach equilibrium with the same composition except D2 and D3 are present instead of hydrogen ammonia. ये तो थे ही थे। After equilibrium is attained, these two mixtures N2 3H2 ammonia, N2H2 ammonia, D2 N2 are mixed together and left for a while. Later, when this mixture is analyzed, it is found that the concentration of ammonia is just the same as before. However, when this mixture is analyzed by a mass spectroscope, जिससे पता चलता है कौन-कौन है, it is found that ammonia and all deuterium containing forms of ammonia, ND3, NHD2, NH2D, ammonia, ये सब मुझे वहां नजर आए, मुझे सब वहां नजर आए। इन सभी का मास स्पेक्ट्रोमीटर की हेल्प से एनालाइज होना, hydrogen deuterated form H2, HD, D2 are present. Thus one can conclude that scrambling of HD atoms in the molecule must result from a con continuation of the forward and reverse reaction in the mixture. If the reaction had simply stopped, मान लेते हैं, कंसीडर कर लेते हैं कि ये रुक गई थी, तो भाई आपको ड्यूटेरियम में कोई चेंज मिलना नहीं था, कोई चेंज मिलना नहीं था। When they reached equilibrium, then there would have no mixing of isotopes in this way. लेकिन मास स्पेक्ट्रोस्कोपी से हमें पता चला ये सब हैं। Use of isotope in the formation of ammonia clearly indicates that chemical reaction reaches a state of dynamic equilibrium in which the rates of forward and reverse reactions are equal and there is no net change in the composition. Dynamicity of chemical equilibrium is mainly due to the, ये क्वेश्चन मैंने पूछा आपसे, इसने कहा जी क्विक एस्टेब्लिशमेंट ऑफ इक्विलिब्रियम तो बकवास की बात है, इक्विलिब्रियम एस्टेब्लिश होने में उसका दो घंटे लग जाए। इक्वल कॉन्सेंट्रेशन तो बिल्कुल नहीं भाई, कंडीशन है वो, अदरवाइज तो इनकी कांस्टेंट होना कंडीशन है। तो अगर rate of forward rate of backward के बराबर हो रही है तभी आप डायनामिक इक्विलिब्रियम को प्रूव कर पा रहे हैं। चाहे तो इसके अंदर आप चेक कर सकते हैं, chemical reaction reach a state of dynamic equilibrium in which the in which the in which the rates of forward and reverse reactions are equal and there is no net in the change in composition. और वहीं से मैंने ये क्वेश्चन उठाकर आपके सामने रख दिया है। नाउ अब छोटी-छोटी बातें हैं। It can be attain in close container अगर वहाँ गैसेस इन्वॉल्व हो, नहीं तो एस्केप कर जाएगा भाई, पहले भी मैंने आपको बताया था। इक्विलिब्रियम वंस अटेन ये कंटिन्यू रहता है अप टू इनफाइनाइट, जब तक कि कोई इसमें चेंज ना किया जाए, जब तक कि इसमें कोई चेंज ना किया जाए तब तक ये भाई साहब क्या रहते हैं, तब तक ये भाई साहब क्या रहते हैं, मेंटेन्ड ही रहते हैं। The equilibrium once attained continues up to infinite time till external conditions remains same. लो जी, अब हम कहते हैं जी कैटलिस्ट को लेकर आ जाओ। कैटलिस्ट कहता है भाई साहब मैं क्या बिगाड़ लूँगा इनका, मैं तो सिर्फ स्पीड अप स्पीड डाउन करने के लिए रखा गया हूँ। तो भाई साहब ये क्या करता है, no effect, no effect, no effect, no effect, no effect, no effect, no effect on equilibrium point. In a reversible reaction catalyst increases the rate of forward as well as backward. Question बन सकता है to same extent, hence it only helps in quick attainment. जल्दी जल्दी तीन साल मेहनत करें और वाइट रे में आकर सिर्फ एक साल मेहनत करें तो आपके सिलेक्शन के चांस बढ़ेंगे। तो हम एक कैटलिस्ट का रोल करेंगे और पॉजिटिव वाले कैटलिस्ट का रोल करेंगे। डजंट अल्टर इक्विलिब्रियम पॉइंट। तो ये हमारे पास इक्विलिब्रियम के कैरेक्टरिस्टिक्स हैं जिसको आपको तसल्ली से वर्ड टू वर्ड पढ़ना चाहिए। और मैं इस वीडियो को यहीं एंड करता हूँ। अब आप सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें। इसके बाद का काम है the law of mass action. वो वीडियो नंबर टू में दूँगा, वो भी वन एंड हाफ आवर के आसपास का वीडियो होएगा, ये भी वन एंड हाफ आवर का हो रहा है। बट एक बात इसमें खास आपने देख ली है क्या, कि मैंने NCERT भी इंसर्ट कर दी है, चार पाँच क्वेश्चन इंसर्ट कर दिए। एक छोटी सी बात आप इसको देख भी सकते हैं, कॉन्सेंट्रेशन का कांस्टेंट होना जरूरी है, कॉन्सेंट्रेशन का कांस्टेंट होना जरूरी है, कॉन्सेंट्रेशंस का इक्वल होना जरूरी नहीं है। ये जब तक आपके दिमाग में नहीं आएगा इक्विलिब्रियम को आप नहीं समझ पाएँगे। तो ध्यान रखें, rate of forward backward same, concentration और डेंसिटी और कलर, हाँ, ये मेजरेबल प्रॉपर्टीज है, कांस्टेंट हो गई है, डायनामिक इन नेचर है, क्लियर। ये तीन बातें जिसको कंफर्म हो गई हैं वो इस चैप्टर का विनर होने वाला है। इसके बाद हम लोग मास एक्शन के बारे में डिस्कशन करेंगे। तब तक इस वीडियो को आप 1.5x पे देख सकते हैं, सारा के सारा NCERT इंक्लूड करके आपके सामने मैंने रख दिया है। Thank you.